बिग बॉस 14 के मेकर्स ने इस सीजन को हिच बनाने के लिए कई मजबूत कंटेस्टेंस की बली चड़ा दी है इस लिस्ट में अब इजास खान का नाम भी शामिल हो चुका है दरसल बीती रात ही ये खबर सामने आई है कि मेकर्स इस वीकेंड पर इजास खान को घर से वेघर करेंगे इजास खान इस हफते बिग बॉस 14 के घर से वेघर होने के लिए नॉमिनेटेड हैं उनकी एविक्शन को वोट के अधार पर नहीं किया जाएगा इजास खान ने सलमान खान के इस शो में आने से पहले एक फिल्म के लिए कमिटमेंट किया था जिसके लिए उन्हें ना चाहा कर भी शो को छोड़ना ही होगा इजास खान की eviction की खबर ने उनकी फैंस का दल तोड़ दिया है उनकी फैंस का कहना है कि बिग बॉस Sh보다 का ये सीजन बेहद ही घटिया है क्यूंकि मेकस कुछ भी कर रहे हैं वही कुछ का मानना है कि मेकर्स ने पहले से ही रुबीना दिलेक को ही विनर बनाने का प्लैन बनाया है। अगर इस शो को डेड़ महीने के लिए एक्स्टेंड नहीं किया जाता तो इजास खान असानी से इस शो का खिताब अपने नाम कर ले जाते। इजास खान शुरू से ही इस शो का हिस्सा रहे हैं और सबसे जादा सुर्खियां भी उन्होंने ही पटोरी है। बिग बॉस से जुड़ी ऐसी तमाम खबरों को सबसे पहले पाने के लिए बने रहे हमारे चैनल के साथ।